नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Greengarden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नया वीडियो, नया टॉपिक लेकर। और आज की वीडियो का टॉपिक है कि Antirrhinum डॉग फ्लावर की केयर कैसे की जाए। तो दोस्तों, आज उसी के विषय में मैं बात करूँगी आप लोगों से। तो चलिए, और एक बात और बोलना चाहूँगी कि मेरा एक दूसरा चैनल है रूपास वर्क करके, उसमें भी आप विजिट कीजिएगा और उसमें भी आप जाइएगा। उसमें भी मैं सिलाई से रिलेटिव कुछ वीडियोस डालूँगी और जो भी मैं अपना वर्क करूँगी वो मैं सारा उस चैनल के माध्यम से आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी दोस्तों। तो चलिए चलिए दोस्तों, <laughs> वीडियो में बने रहे लास्ट तक और हम ले चलते हैं आपको प्लांट्स के पास में। और उसके पहले मैं थोड़ा सा, थोड़ी सी झलक दिखाऊँगी अपने क्लांचो प्लांट की। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे ये क्लांचो प्लांट, और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत इसकी पिंक कलर का है ये वाला। और ये दो प्लांट है मेरे पास में, एक ये ऑरेंज है, ये भी बहुत ही सुंदर लग रहा है, एक ये रेड है, ये देखिए दोस्तों, और एक ये है, ये भी रेड कलर का है और ये वाइट कलर का है। और ये कुछ मेरी कटिंग है दोस्तों। तो ये देखिए, ये है हमारे डॉग फ्लावर। तो दोस्तों, इसकी काफ़ी वैरायटी आती है, काफ़ी तो मैंने नहीं देखा है, मैंने दो वैरायटी देखी हूँ, लेकिन आती होगी और भी वैरायटी, लेकिन मुझे तो जहाँ तक पता है कि दो वैरायटी है, एक ड्रॉप वैरायटी जो बुशी बनता है और एक टॉल वैरायटी। ये देखिए, ये लंबी वैरायटी है, ये लंबी वैरायटी की मेरे पास तीन कलर है, तीन प्लांट है। और दोस्तों, दोस्तों इसको काफ़ी नामों से जाना जाता है, जैसे डॉग फ्लावर है, एंथोरियम है, और परी भी कोई बोलता है, कोई रेबिट के नाम से बोलता है। तो अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नामों से जाना जाता। कोई भी प्लांट के एक नाम नहीं रहता है, अलग-अलग नाम रहते हैं। हर क्षेत्र का कुछ हिंदी का, कुछ इंग्लिश का, ऐसे अलग-अलग नाम होते हैं। तो डॉग फ्लावर साथ इसलिए पड़ा होगा कि ये देखिए, ये हम इस प्रकार ये दबाते हैं ऐसे, तो ये अपना मुंह खोलता है। ये देखिए, ये देखिए, ये इस प्रकार, इसलिए शायद इसका नाम इसका पड़ा होगा।
तो दोस्तों, बुशी वैरायटी ऐसे होती है कि ये पूरा गमला फैल जाता है हमारा और टॉल वैरायटी एकदम लंबे लंबे जाते हैं। ये तीन कलर है मेरे पास में और इसके कलर भी काफ़ी आते हैं, बहुत सारे कलर आते हैं। डॉग फ्लावर के तो कलर इतने सारे, इतने डिफरेंट डिफरेंट कलर के आते हैं। दोस्तों, आज मेरा गला भी थोड़ा सा खराश हो रही है गले में भी। तो मैं बात करूँ, कर रही थी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी पॉट की बात कर लेते हैं और ये कॉमन प्लांट जैसा ही है और ये दोस्तों हर क्षेत्र में मिलने वाला प्लांट है और इसको लगाते हैं सीड से बहुत ही अच्छे से लगता है और इसकी कटिंग भी लग जाती है। पिछले साल मैंने कटिंग भी लगाई थी लेकिन लग गई थी, कटिंग भी लग जाती है और इसको सितंबर अक्टूबर में इसके सीड्स ग्रो करते हैं। तो ये पूरे जब तक के सर्दी रहती है तब तक इसके फूल खिलते हैं। दोस्तों, ये मार्च तक के खिलते हैं। मार्च अप्रैल में अगर गर्मी आ जाती है और कहीं ठंडक का क्षेत्र होता है तो वहाँ मार्च तक के भी खिलते हैं और अगर गर्मी शुरू हो जाती है तो फिर ये अपने आप वो ख़त्म हो जाते हैं। कुछ अपने से ही ख़त्म हो जाते हैं। इसको कितना ही बचाएंगे, बहुत ही रियली केस में ये बचते हैं कि जैसे बिल्कुल नेट एरिया में रखेंगे और ठंडक में रखेंगे गर्मी में, तब जाके ये बचता है, नहीं तो मुश्किल ही होती है कि ये गर्मी में बचते हैं। तो जितनी ठंड पड़ेगी उतने ही इसमें बहुत सारे फूल आते हैं और एक बार नहीं आते दोस्तों, जब ये फूल पूरे तरीके से आ जाते हैं फिर आप इसकी पिंचिंग कर दीजिएगा, नहीं तो ये सीड्स बनाने लगता है। इसके सीड बनने के पहले आप इसकी पिंचिंग कर देंगे तो फिर डबल से इसमें ये देखिए, जैसे ये देखिए यहाँ पर ये ये सीड्स बनाने लगा है। इसको आप जैसे ये सूखे फूल है इसको यहाँ से ऐसे करके तोड़ के फेंक देंगे तो ये सीड्स नहीं बनेगा। और ये देखिए, ये मैंने सेकंड बार ही ये मैं फूल ले रही हूँ इनसे। ये देखिए, ये ये दूसरी बार आ रहे हैं सारे। ये देखिए, मैंने यहाँ से पिंचिंग की थी इसकी, ये देखिए दिख रहा होगा यहाँ से, ये सभी को मैंने कट कर दिया था, इसको भी मैंने कट किया है यहाँ नीचे से। ये देखिए, ये देखिए, ये ये यहाँ से ये दिख रही होगी, यहाँ से कट किया तो ये देखिए कितना बुशी लुक हो गया है और डबल से फूल दे रहा है। तो दोस्तों, इसकी पॉट की बात कर लें तो पॉट इसको बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं होती है और ना ही इसको गहरे पॉट की ज़रूरत होती है। कम गहराई वाले पॉट में आप रखोगे तो अच्छे से रहेगा और ज़्यादा बड़े पॉट की भी ज़रूरत नहीं होती है। मुश्किल से मतलब नौ इंच तक के पॉट को नौ या दस इंच के तक के भी आप रखोगे तो अच्छे से रह जाएगा, क्योंकि इसकी जो जड़ें होती है बहुत छोटी-छोटी होती है, फैलती नहीं है, इसलिए इसको गहरा पॉट देने की ज़रूरत नहीं होती। क्योंकि अगर बहुत बड़ा पॉट देंगे तो इसमें कम से कम दो प्लांट लगाइएगा। तो ये मेरे पाँच छः इंच के हैं, लेकिन देखिए कितने अच्छे से सर्वाइव हो रहे हैं ये सभी।
और फिर दोस्तों इसकी मिट्टी की बात करूँगी तो इसको पोरस मिट्टी बनाइएगा। एक भाग आप गार्डन सो, सॉइल ले लीजिए, एक भाग आप वर्मी कंपोस्ट या काउडन ले लीजिए मतलब खाद की मात्रा थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, एक से सवा डेढ़ भाग ले लीजिए, क्योंकि ये सर्दियों वाले प्लांट होते हैं और ये क्या कम सीमा वाले होते हैं मतलब इनकी समय सीमा दो से तीन महीने की होती है, चार महीने की होती है और इनको छोटे पॉट में हम Grow करते हैं और फूल भी ज़्यादा चाहिए होती तो इनको न्यूट्रिशन ज़्यादा की ज़रूरत होती है क्योंकि ये कोई भी प्लांट हो, जब कम समय में इनको हम ज़्यादा ज़्यादा फूल लेंगे तो न्यूट्रिशन तो लेना ही, देना ही पड़ता है दोस्तों। तो आप डेढ़ भाग इसमें वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद ले लीजिए, एक भाग इसमें हमारी मिट्टी ले लीजिए और एक भाग आप सेंड का ले लीजिए, क्योंकि पोरस मिट्टी बनाना है, पानी रुकना नहीं चाहिए, खड़ा नहीं रहना चाहिए, इसलिए पोरस मिट्टी बनाएँगे। और आप थोड़ी सी एक दो मुट्ठी नीम खली ले लीजिए या फंजी साइड का पाउडर ले लीजिए, ऐसे करके आप मिट्टी बनाओगे तो बहुत ही अच्छी मिटेंगी। थोड़ी सी रिच सॉइल बनाइएगा मतलब खाद युक्त, और सर्दी वाले सारे पौधे ऐसे ही खाद युक्त ही मिट्टी बनाई जाती है। फिर मैं इसकी पानी की बात करूँगी तो दोस्तों पानी इसको कम डालिएगा, ओवर watering बिल्कुल ना कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसकी जड़ें जो छोटी छोटी सी होती है गल जाएगी, इसमें फंगस लग जाएगी बहुत जल्दी। तो दोस्तों इसको कम पानी डालिएगा, क्योंकि इसको दिन भर की धूप में भी रखते हैं, कम से कम इसको पाँच से छः घंटे, मिनिमम पाँच घंटे तो इनको धूप की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर धूप में नहीं रखेंगे तो ये फूल नहीं खिलेंगे और इसमें फंगस भी बहुत जल्दी लगती है। ये मेरा खुद का प्रैक्टिकल है कि अगर हम धूप में नहीं रखते हैं तो फूल भी कम आते हैं और इसमें जल्दी से फंगस लग जाते, कीड़े मकोड़े लग जाते, पत्तियों में भी बीमारी लग जाती है। तो दोस्तों इसको पाँच घंटे की धूप बहुत ही ज़रूरी है और फंगस लग जाती है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, नीम ऑयल का कर सकते हैं, या तो ट्राइकोडर्मा, फंजीसाइड और भी बहुत सारे ऐसे आजकल आने लगे हैं, वो डाल सकते हैं। ऑर्गेनिक डालना है तो ऑर्गेनिक भी डाल सकते हैं, जैसे अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन, इनका सबका पेस्ट बना के बराबर मात्रा में, और इसको एक भाग पानी और एक भाग हमारी जो चटनी जो बनाते हैं उसको दोनों को अच्छे से डिल्यूट करके और छान के और फिर स्प्रे बॉटल में भर के उसका भी स्प्रे कर सकते हैं। तो ऑर्गेनिक भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार इसमें कीड़े मकोड़े नहीं होते हैं, जल्दी से ख़त्म हो जाते हैं। फिर दोस्तों अगर मैं fertilizer की अगर बात करूं कि इनको fertilizer कैसे देना चाहिए, तो दोस्तों जब हम मिट्टी बनाते हैं उस समय तो हम इसमें डेढ़ भाग fertilizer मिला ही लेते हैं, गोबर खाद का या वर्मी कंपोस्ट का जो भी है हमारे पास में, तो वो तो हम मिला लेते हैं। उसके हम दोस्तों पंद्रह बीस दिन हम इसको कोई भी खाद नहीं देंगे। पंद्रह बीस दिन के बाद में हम इसको लिक्विड fertilizer देंगे और लिक्विड fertilizer में सरसों की खली सबसे अच्छी होती है, क्योंकि उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन भरे होते हैं और दोस्तों, उसी के अंदर हम चाय पत्ती का पानी उबाल के उसमें मिक्स कर लेते हैं और मैं हमेशा उसमें फंजीसाइड का पाउडर ज़रूर मिलाती हूँ नीम खली में, क्योंकि वो सॉरी सरसों की खली में, क्योंकि दोस्तों उसमें फंगस लगने का डर रहता है। सरसों की खली में क्योंकि अनाज रहता है तो उसमें फंगस लग जाता है तो उसमें फंजीसाइड का एक चम्मच आप पाउडर मिला लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। या तो फिर अगर उसको इग्नोर करते हो तो आप गोबर खाद या varmicompost का भी लिक्विड फॉर्म में लिक्विड fertilizer बना के और वो भी हर पंद्रह से पंद्रह दिन तो नहीं, फिर भी दस दिन तो मिनिमम देना ही चाहिए क्योंकि हमें इसमें जल्दी जल्दी फूल लेना रहता है। तो आप दस दिन के बीच में इसमें अगर लेट हो गए हैं तो पंद्रह दिन के बीच में आप इसमें लिक्विड fertilizer या तो फिर आप डीएपी के दाने डाल देंगे, डाल सकते हैं। दो चार दस डीएपी के दाने भी डाल सकते हैं। जैसे आठ दिन, दस दिन के बीच में ऐसे बदल बदल के आप खाद दोगे तो इसमें बहुत ही अच्छे से डीएपी से क्या होगी, इसकी जड़ मज़बूत होगी, तना मज़बूत होगा, ग्रीनरी आएगी पत्तों में और फूल ज़्यादा देगा। इस प्रकार इसको अगर हम जितने अच्छे से खाना पीना जैसे बच्चों की केयर करते हैं, इस प्रकार हम अपने पेड़ पौधों की केयर करेंगे समय समय पे इनको खाना पानी दवाई वगैरह देंगे तो ये बहुत ही अच्छे से खूब फूल देंगे और खूब अच्छे से चलेंगे। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।